अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी बकरा ईद स्पेशल मसाला कलेजी की रेसिपी। तो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो हमने लिया है यहाँ पर 600 ग्राम कलेजी, जिसको अच्छे से हमने वॉश कर लिया है। अगर आप इसका वॉश करने का तरीका जानना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपके साथ ये रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। और वन टेबल स्पून भरकर लेंगे हम अदरक लहसुन का पेस्ट, टू टेबल स्पून लेंगे हम कसूरी मेथी, फोर टेबल स्पून लेंगे दही और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने रफली चॉप कर लिया है। और मसालों में लेंगे वन टीस्पून नमक, टू टेबल स्पून भरकर लेंगे धनिया पाउडर, वन टीस्पून लेंगे नॉर्मल वाली लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा। वन टीस्पून लेंगे garam masala powder, half teaspoon हल्दी पाउडर। तो बस यही चीज़ें चाहिए हमें कलेजी बनाने के लिए। और हम लेंगे ये वन कप ऑयल। तो हम रख लेंगे यहाँ कुकर, हम इसे कुकर में बनाएंगे और इसमें डाल देंगे हम कलेजी, अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज डालेंगे, कसूरी मेथी और जो पाउडर मसाले बताए थे वो डाल देंगे, ऑयल डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कलेजी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें डालेंगे एक कप पानी। पानी इसमें ज़्यादा नहीं जाएगा, बस थोड़ा सा मिक्स करेंगे। और अब इसको हम कवर कर कर एक सीटी हम ले लेंगे हाई फ्लेम पर और स्लो टू मीडियम फ्लेम पर दस मिनट हम इसको पकाएंगे। दस मिनट हो चुके हैं कलेजी को पकते हुए, तो अब हम इसे खोल कर देख लेते हैं। और ये देखिए इसमें ऑयल आ गया है। थोड़ा सा हम हाई फ्लेम पर और भूनेंगे। गल भी चुकी है इस कलेजी। अच्छे से भून लेना, जितना अच्छे से हम भूनेंगे उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब इसमें ऐड कर देंगे हम दही। दही को डालकर अच्छे से हम भूनेंगे हाई फ्लेम पर, जब तक कि इसमें ऑयल अच्छे से ऊपर ना आ जाए। तो ये देखिए भुन चुकी है कलेजी, ऑयल भी आ चुका है। तो बस इस टाइम हम गैस को बंद कर देंगे और ये कलेजी एकदम रेडी हो चुकी है। आप इसमें हरी मिर्च, हरे धनिया भी ऐड कर सकते हैं और अगर आपको ग्रेवी वाली चाहिए तो थोड़ा एक कप इसमें पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए कलेजी बनकर एकदम रेडी है, बहुत ही टेस्टी बनी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।